एक, Madhya pradesh, जिसे भारत का हृदय भी कहा जाता है, भारत के मध्य में स्थित एक राज्य है। दो, इसका गठन एक नवंबर 1956 को हुआ था और इसकी राजधानी भोपाल है। राज्य का सबसे बड़ा शहर इंदौर है। तीन, Madhya pradesh की सीमाएँ उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान से मिलती हैं। इसकी भौगोलिक स्थिति इसे सांस्कृतिक और ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण बनाती है। चार, यहाँ की प्रमुख नदियाँ नर्मदा, ताप्ती और चंबल हैं। राज्य में कान्हा, बांधवगढ़ और पन्ना जैसे कई प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभयारण्य स्थित हैं। पाँच, Madhya pradesh की अर्थव्यवस्था मुख्यतः कृषि पर निर्भर है, जिसमें गेहूँ, चावल, सोयाबीन और तिलहन की प्रमुखता है। इसके अलावा यहाँ खनिज संसाधनों की भी प्रचुरता है, जैसे कोयला, तांबा और हीरे। छह, राज्य की सांस्कृतिक धरोहर भी समृद्ध है। खजुराहो के मंदिर, सांची के स्तूप, भीमबेटका की गुफाएँ और ग्वालियर का किला यहाँ के प्रमुख ऐतिहासिक स्थलों में से हैं। सात, यहाँ की जनसंख्या में विभिन्न जातियों, धर्मों और संस्कृतियों का मेल देखने को मिलता है, जिससे यहाँ का समाज विविधतापूर्ण और रंगीन बनता है। आठ, राज्य में हिंदी मुख्य भाषा है, लेकिन बुंदेली, मालवी, निमाड़ी और बघेली जैसी क्षेत्रीय भाषाएँ भी प्रचलित हैं। नौ, Madhya pradesh की सांस्कृतिक धरोहर में लोक संगीत, नृत्य और कला का महत्वपूर्ण स्थान है, जिसमें राय, मटकी और फग जैसी नृत्य शैलियाँ प्रसिद्ध हैं। दस, त्योहारों में दिवाली, होली और ईद के साथ साथ यहाँ का लोक उत्सव तिजारा मेला भी विशेष महत्व रखता है। ग्यारह, शिक्षा के क्षेत्र में राज्य में कई प्रतिष्ठित संस्थान हैं, जैसे भारतीय प्रबंधन संस्थान इंदौर और भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान भोपाल। बारह, Madhya pradesh का पर्यटन उद्योग भी राज्य की आय का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, जहां हर साल लाखों पर्यटक देश विदेश से आते हैं। तेरह, समग्र रूप से Madhya pradesh अपनी प्राकृतिक सुंदरता, समृद्ध सांस्कृतिक धरोहर और ऐतिहासिक महत्व के कारण एक महत्वपूर्ण भारतीय राज्य है। चौदह, Madhya pradesh का वन्य जीवन विविध और समृद्ध है। यहाँ पर सफेद बाघ, बारहसिंगा और घड़ियाल जैसे दुर्लभ प्राणी पाए जाते हैं। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान अपने बाघों के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। पंद्रह, राज्य में कई प्रमुख नदियाँ बहती हैं, जिनमें नर्मदा नदी सबसे महत्वपूर्ण है। ये राज्य की जीवन रेखा मानी जाती है और इसके तट पर कई महत्वपूर्ण शहर बसे हुए हैं। सोलह, Madhya pradesh का ऐतिहासिक महत्व भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ पर स्थित उज्जैन का महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग और ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग हिंदू धर्म के प्रमुख तीर्थ स्थल हैं। सत्रह, राज्य में कई बड़े बांध भी हैं, जिनमें इंदिरा सागर बांध और संजय सागर बांध प्रमुख हैं। ये बांध न केवल जलापूर्ति और सिंचाई के लिए महत्वपूर्ण हैं, बल्कि विद्युत उत्पादन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अठारह, Madhya pradesh का लोककला और हस्तशिल्प भी बेहद प्रसिद्ध है। यहाँ की चंदेरी और महेश्वरी साड़ियाँ, बघेली पेंटिंग्स और डिंडोरी की मिट्टी की मूर्तियाँ देश भर में प्रसिद्ध हैं।
उन्नीस। यहाँ का खान पान भी विशेषता रखता है। पोहा जलेबी, दाल बाफले और चटपटी चाट जैसे व्यंजन यहाँ के लोग बड़े चाव से खाते हैं। बीस। राज्य की जलवायु मुख्यतः उपोष्णकटिबंधीय है, जिसमें गर्मी, सर्दी और मानसून का स्पष्ट विभाजन देखा जा सकता है। गर्मियों में तापमान काफ़ी बढ़ जाता है, जबकि सर्दियों में ठंड का प्रकोप होता है।